सभी साथियों का मेरा नमस्कार। मैं Devi Singh math tutorials YouTube channel से फ्रेंड्स आज फिर आपके लिए लेकर के आया हूँ 12 अक्टूबर सन 2020 करंट अफेयर्स इन हिंदी। आपको पता है हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से DAILY CURRENT AFFAIRS आपके लिए प्रकाशित किए जाते हैं, जो आपकी विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होते हैं। आपकी आने वाली परीक्षाएँ जैसे SSC, UPSC, bank, railway clerk, PO परीक्षाओं के लिए बहुत ही सहायक होते हैं हमारे करंट अफेयर्स। फ्रेंड्स 12 अक्टूबर सन 2020 करंट अफेयर्स के बारे में यदि आपका कोई प्रश्न है तो कृपया कमेंट के ज़रिए हम तक पहुंचाएं। चलते हैं VIDEO की तरफ। VIDEO आपको अच्छा लगे तो आप इसे LIKE करें, शेयर करें, चैनल को SUBSCRIBE करें, बेल आइकॉन को प्रेस करें, जिससे समय-समय पर हमारे नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सकें। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, किसने स्वदेशी ड्रोन रुस्तम 2 का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? डीआरडीओ ने यह परीक्षण किया है। एलएसी बॉर्डर पर चीन के साथ बढ़ते तनाव और देश की सैन्य शक्ति को मजबूत करने के लिए डीआरडीओ ने इस ड्रोन का परीक्षण किया है। इस ड्रोन के इस्तेमाल से दुर्गम पहाड़ी इलाकों पर नज़र रखने में आसानी होगी। इस मिसाइल का सफल परीक्षण कर्नाटक के चित्रदुर्ग शहर से किया गया है। DRDO defence research and development organisation, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन इसकी फुल फॉर्म है। स्थापना दिवस उन्नीस सौ अट्ठावन, मुख्यालय नई दिल्ली, अध्यक्ष जी सतीश रेड्डी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पर, किसने स्वामित्व योजना के अंतर्गत संपत्ति कार्ड वितरण योजना का शुभारंभ किया है? तो नरेंद्र मोदी जी ने किया है। ये आपका आंसर हो जाएगा। इस उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्रों में मकान मालिकों को उनके भवन के अधिकार का रिकॉर्ड उपलब्ध कराना और संपत्ति कार्ड जारी करना है। नरेंद्र मोदी हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, डब्ल्यू ई एफ की वार्षिक बैठक स्विट्जरलैंड के दावोस में ना होकर अब किस शहर में आयोजित की जाएगी? लूसर्न में आयोजित की जाएगी। इस बैठक में विश्व के व्यवसाय, राजनीतिक, शैक्षिक और अन्य क्षेत्रों के प्रमुखों को एक साथ लाकर औद्योगिक दिशा तय करना है। W E F world economic forum इसकी फुल फॉर्म है विश्व आर्थिक मंच, स्थापना जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को, मुख्यालय जेनेवा, कोलगनी, स्विट्जरलैंड में है। अध्यक्ष क्लाउस श्वाब हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया गया है? 11 अक्टूबर को मनाया गया है। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य बालिकाओं के अधिकारों का संरक्षण और बालिकाओं के सशक्तिकरण को बढ़ावा देना है और समाज में लड़कियों को लड़कों के समान अधिकार दिलाना है। इस दिवस को मनाने की घोषणा यूनिसेफ ने की थी। अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस 2020 का थीम है my voice our equal future. अक्टूबर महीने के महत्वपूर्ण दिवस 1 अक्टूबर को विश्व शाकाहारी दिवस के रूप में मनाया जाता है।
एक अक्टूबर को ही बुजुर्गों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप मनाया जाता है। दो अक्टूबर गांधी जयंती और अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप मनाया जाता है। चार अक्टूबर विश्व पशु कल्याण दिवस के रूप मनाया जाता है। पाँच अक्टूबर विश्व शिक्षक दिवस के रूप मनाया जाता है। आठ अक्टूबर भारतीय वायुसेना दिवस के रूप मनाया जाता है। नौ अक्टूबर विश्व डाक दिवस के रूप मनाया जाता है। दस अक्टूबर विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस के रूप मनाया जाता है। चौदह अक्टूबर विश्व मानक दिवस के रूप मनाया जाता है। सोलह अक्टूबर विश्व खाद्य दिवस के रूप मनाया जाता है। सत्रह अक्टूबर अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस के रूप मनाया जाता है। चौबीस अक्टूबर विश्व विकास सूचना दिवस के रूप मनाया जाता है। तीस अक्टूबर विश्व बचत दिवस के रूप मनाया जाता है। इकतीस अक्टूबर राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोर्ब्स की ओर से जारी रैंकिंग में मुकेश अंबानी को लगातार कितने साल भारत के सबसे अमीर लोगों की लिस्ट में शीर्ष पर है? तो ये तेरहवीं साल है जब मुकेश अंबानी को भारत में सबसे अमीर लोगों की लिस्ट में शीर्ष पर रखा है। तो लगातार तेरह वर्षों से फर्स्ट पोजीशन पर हैं। फर्स्ट पोजीशन पर मुकेश अंबानी, रिलायंस इंडस्ट्रीज, गौतम अडानी सेकंड हैं, अडानी ग्रुप के chairman Shiv Nadar HCL के संस्थापक हैं, वो अमीर लोगों की सूची में थर्ड नंबर पर हैं भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ताइवान राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया है? दस अक्टूबर को ताइवान दिवस मनाया गया है, तो यहाँ पर बी आपका आंसर हो जाएगा। ताइवान एशिया महाद्वीप में स्थित है, राजधानी ताइपे है, करेंसी नई ताइवान डॉलर है, प्रधानमंत्री साई इंग वेन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, फ्रेंच ओपन 2020 में वुमेन सिंगल का खिताब किसने जीता है? ईगा स्वेटेक ने ये खिताब जीता है, तो ये आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा। ईगा स्वेटेक ने फाइनल में सोफिया केनिन को छः चार छः एक से हराकर अपना पहला फ्रेंच ओपन का खिताब जीतने वाले पोलैंड देश की पहले खिलाड़ी बन गई हैं। एटीपी पूरे विश्व में टेनिस खेल को एटीपी रेगुलेट करता है। एसोसिएशन ऑफ टेनिस प्रोफेशनल्स, स्थापना सितंबर उन्नीस सौ बहत्तर, मुख्यालय लंदन, अध्यक्ष एंड्रिया गाउडेजी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत और अमेरिका के बाद किस देश ने टिकटॉक ऐप को बंद कर दिया है? पाकिस्तान ने भी टिकटॉक ऐप को बंद कर दिया है, तो भी आपका आंसर हो जाएगा। टिकटॉक एक सोशल नेटवर्किंग साइट है और यह चीन देश की कंपनी की है। टिकटॉक की पेरेंट कंपनी बाइटे डांस है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, विश्व प्रवासी पक्षी दिवस कब मनाया जाता है? दस अक्टूबर को मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य प्रवासी पक्षियों के बारे में जागरूकता बढ़ाना और उनके संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के महत्व के बारे में सभी देशों को जागरूक करना है। यह दिवस साल में दो बार मनाया जाता है, पहला मई के दूसरे शनिवार और दूसरा दस अक्टूबर को मनाया जाता है। विश्व प्रवासी पक्षी दिवस 2020 की थीम है बर्ड्स कनेक्ट आवर वर्ल्ड।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस राज्य की पहली मुख्य न्यायाधीश के के उषा का निधन हो गया है? तो ये केरल की रहने वाली थी। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, किस राज्य की सरकार ने मुख्यमंत्री सौर स्वरोजगार योजना शुरू की है? उत्तराखंड ने ये योजना शुरू की है। इस योजना के तहत राज्य के लोगों को बेरोजगारी से मुक्त करना है और लोगों को रोजगार के अवसर उपलब्ध कराना है। उत्तराखंड राज्य स्थापना 9 नवंबर सन 2000, राजधानी देहरादून, गैरसैंण मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत बीजेपी पार्टी से संबंध रखते हैं। गवर्नर बेबी रानी मौर्य हैं। मुख्य न्यायाधीश के एम जोसेफ हैं। तीन पड़ोसी राज्य हैं, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा और उत्तर प्रदेश। दो पड़ोसी देश हैं, तिब्बत और नेपाल। लोकसभा सीट पाँच, राज्यसभा सीट तीन, विधानसभा सीट इकहत्तर हैं। उत्तराखंड के प्रमुख झीलें हैं नैनीताल झील, डोडीताल झील, भीमताल झील, सातताल झील, राक्षसताल झील, मालाताल झील, देवताल झील, ये सभी यहाँ की झीलें हैं। खुर पाताल झील, झिलमिलताल झील, द्रोण सागर झील, गिरताल झील, श्यामताल झील, रूपकुंड झील, सतताले सत्ता झील, नौकुचियाल झील, गौरीकुंड झील, नंदीकुंड झील, सुरपाताल झील, ये सभी उत्तराखंड की प्रमुख झीलें हैं। जिम कार्बेट भारत का सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान है, जिसकी स्थापना 1936 में हुई थी। यह भी उत्तराखंड में स्थित है। नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान, गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान, फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान, गोविंद पशु विहार राष्ट्रीय उद्यान, यह सभी उत्तराखंड के प्रमुख नेशनल पार्क हैं। भारत का सबसे ऊंचा बांध टेहरी बांध है, जो कि भागीरथी नदी पर स्थित है। यह भी उत्तराखंड में स्थित है। उत्तराखंड में स्थित गंगोत्री, यहाँ से गंगा नदी निकलती है और यमुनोत्री यहाँ से यमुना नदी निकलती है। नंदा देवी पर्वत, यह भी उत्तराखंड में स्थित है। चिपको आंदोलन जो कि पेड़ों को काटने से बचाने के लिए किया गया आंदोलन था, यह भी उत्तराखंड राज्य में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, आरबीआई ने वित्त वर्ष 2020-21 में भारत के जीडीपी ग्रोथ रेट कितने प्रतिशत सिकुड़ने का अनुमान लगाया है? 9.5 प्रतिशत सिकुड़ने का यहाँ पर अनुमान लगाया गया है। RBI reserve bank of India, Bharat में जितने भी बैंक होते हैं उन्हें आरबीआई रेगुलेट करता है। मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में, स्थापना एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस, गवर्नर शशिकांत दास हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, किस राज्य की सरकार ने जगन्नाथ विद्या कानुका योजना को शुरू किया है? आंध्र प्रदेश ने इस योजना को शुरू किया है। इस योजना का उद्देश्य सरकारी स्कूलों के छात्रों की मदद करना है। इस योजना के तहत छात्रों को स्कूली किट प्रदान की जाएगी। आंध्र प्रदेश, स्थापना एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन, राजधानी अमरावती हैदराबाद, मुख्यमंत्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी हैं जो कांग्रेस पार्टी संबंध रखते हैं। गवर्नर विश्वभूषण हरिचंदन हैं। मुख्य न्यायाधीश जितेंद्र कुमार माहेश्वरी, लोकसभा सीट 25, राज्यसभा सीट 11, विधानसभा सीट एक सौ पचहत्तर, पाँच पड़ोसी राज्य हैं ओडिशा, छत्तीसगढ़, कर्नाटक, तमिलनाडु और तेलंगाना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कौन सा देश जेनेटिकली मॉडिफाइड गेहूं को मंजूरी देने वाला पहला देश बन गया है? अर्जेंटीना आपका आंसर हो जाएगा। अर्जेंटीना दक्षिण अमेरिका में स्थित है, राजधानी ब्यूनस आयर्स है, करेंसी पेसो, राष्ट्रपति मैरिसियो मैक्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, जयजीत सिंह को किस राज्य में एटीएस का प्रमुख नियुक्त किया गया है? महाराष्ट्र में यहाँ पर नियुक्त किया गया है। ये आपका आंसर हो जाएगा। महाराष्ट्र राज्य की राजधानी मुंबई है। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे शिवसेना पार्टी संबंध रखते हैं। गवर्नर भगत सिंह कोश्यारी, मुख्य न्यायाधीश दीपांकर दत्ता, राजकीय पशु गिलहरी, राजकीय पक्षी कबूतर, राजकीय वृक्ष आम है। छह पड़ोसी राज्य गोवा, कर्नाटक, तेलंगाना, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और गुजरात। लोकसभा सीट अड़तालीस, राज्यसभा सीट उन्नीस, विधानसभा सीट दो सौ अठासी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, विश्व अंडा दिवस कब मनाया गया है? तो ये नौ अक्टूबर को मनाया गया है। सी आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य अंडे की पौष्टिक महत्ता पर जागरूकता बढ़ाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, हाल ही में किस देश ने कोवैक्स पहल में शामिल होने की घोषणा की है? तो यहाँ पर ये घोषणा की है आपकी चीन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में किस देश की राजधानी में कोरोना वायरस की वजह से नाइट कर्फ्यू लगाया गया है? तो यहाँ पर नाइट कर्फ्यू लगाया गया है यहाँ पर जर्मनी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में किस ऑटोमोबाइल कंपनी ने देश भर में अपने ग्राहकों को 24 by seven road side assistant प्रदान करने की घोषणा की है? तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा हीरो मोटोकॉर्प ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस पेमेंट बैंक के द्वारा मानव एटीएम शुरू किया गया है? तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा ये शुरू किया गया है फेनो पेमेंट बैंक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में अविनाश खुर्सीकर का निधन हुआ है, वो कौन थे? तो यहाँ पर वो थे अभिनेता। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में कौन युद्ध सेवा मेडल पाने वाली पहली महिला यहाँ पर बनी है? तो आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा मिंटी अग्रवाल यहाँ पर बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में डब्ल्यूटीओ ने 2020 में माल व्यापार में कितने प्रतिशत की गिरावट का अनुमान लगाया है? तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा 9.2 प्रतिशत गिरावट का अनुमान लगाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में स्वनिर्भर नारी आत्मनिर्भर योजना किस राज्य के मुख्यमंत्री ने शुरू की है? तो यहाँ पर ये योजना शुरू की है आपकी असम राज्य ने। Radio programme Pragya, Dhing express Hima Das, Dhanvantari योजना, भारत का एकमात्र गोल्डन बाघ, ये सभी यहाँ पर असम राज्य में हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में स्वीडिश नोबेल कमेटी ने किस देश की कवयित्री लुइज ग्लूक को साहित्य का नोबेल प्रदान करने की घोषणा की है? तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा, ये की है आपकी अमेरिका ने, तो सी आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय मूल के किस शिक्षाविद को हार्वर्ड बिजनेस स्कूल का डीन नियुक्त किया गया है? तो यहाँ पर ये नियुक्त किया गया है श्रीकांत दातार को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में आरबीआई ने किस बैंक के चेयरमैन आर के छिब्बर का कार्यकाल छः महीने बढ़ा दिया है? तो यहाँ पर ये बढ़ाया है जे एंड के बैंक ने। तो यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर बैंक ने कार्यकाल छः महीने बढ़ा दिया गया। सी आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में प्रसार भारती ने नई कृषि प्रौद्योगिकी और नवाचार को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा, ये आपका समझौता किया गया है इफ्को के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में वीडियो कॉन्फ्रेंस से कनाडा में इन्वेस्ट इंडिया कॉन्फ्रेंस को किसने संबोधित किया है? तो यहाँ पर ये संबोधित किया है नरेंद्र मोदी जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय डाक सप्ताह कब शुरू हुआ है? तो यहाँ पर राष्ट्रीय सप्ताह आपका शुरू हो चुका है 9 अक्टूबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में किस कंपनी ने अपने कर्मचारियों को स्थायी रूप से घर से काम करने का विकल्प दिया है? तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा, ये विकल्प दिया है माइक्रोसॉफ्ट ने। सी आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बशर अल खसावने को किस देश का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? तो ये आपका जॉर्डन, तो बी आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किए गए देश के सत्रह प्रमुख हवाई अड्डों पर हुए ग्राहक संतुष्टि सूचकांक में किस एयरपोर्ट को पांचवां स्थान मिला है? तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा राजा भोज एयरपोर्ट को यहाँ पर पांचवां स्थान मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटेन के मिशन द्वारा आयोजित वार्षिक प्रतियोगिता के तहत किस भारतीय युवती को एक दिन के लिए ब्रिटेन के उच्चायुक्त बनाया गया? तो यहाँ पर ये उच्चायुक्त बनाया गया है चैतन्य वेंकटेश्वरन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, 11 अक्टूबर को विश्व भर में निम्न में से किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीसीसीआई ने महिला ट्वेंटी ट्वेंटी चैलेंज के लिए तीनों टीमों की घोषणा कर दी। यह टूर्नामेंट किस देश में खेला जाएगा? तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा, ये खेला जाएगा आपका संयुक्त अरब अमीरात में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस देश के ग्रामीण के लिए कौन सी योजना को लॉन्च किया है? तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा, ये लॉन्च किया है स्वामित्व योजना को, इससे स्वरोजगार में मदद मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ग्यारह अक्टूबर को किस भारतीय कार्यकर्ता और राजनीतिज्ञ महापुरुष की जयंती मनाई गई? तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा, यहाँ पर मनाई गई जयप्रकाश नारायण और नानाजी देशमुख की जयंती। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, 19 वर्ष की आयु में पोलैंड की किस खिलाड़ी ने अपना पहला ग्रैंड स्लैम खिताब जीतकर इतिहास रच दिया है? तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा ईगा सेवयोंटेक ने यहाँ पर इतिहास रच दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर के निदेशक जिन्होंने बताया कि मानव अंतरिक्ष उड़ान मिशन या गगनयान के लिए जीएसएलवी का इस्तेमाल किया जाएगा, इसमें अहम प्रणालियों के लिए चार बैकअप बनाए जाएंगे। तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा एस सोमनाथ, फोर्थ आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, चीन ने किस देश का न्यूक्लियर डील पर समर्थन किया है? तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा ईरान। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, केरल सोना तस्करी मामले में निम्न में से कौन से व्यक्ति चर्चित रहे? तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा एम शिवशंकर यहाँ पर चर्चित रहे हैं। फर्स्ट आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स, 12 अक्टूबर का इतिहास भारत और विश्व में 12 अक्टूबर को होने वाली विभिन्न घटनाओं के बारे में हम आपको जानकारी देते हैं। ग्रेगोरी कैलेंडर के अनुसार 12 अक्टूबर किसी वर्ष में दिन संख्या दो सौ छियासी है, यदि लीप वर्ष दिन संख्या दो सौ सतासी है। भारत और विश्व इतिहास में 12 अक्टूबर का अपना ही खास महत्व है, क्योंकि इस दिन कई महत्वपूर्ण घटनाएं घटी जो इतिहास के पन्नों में हमेशा के लिए दर्ज होकर रह गई। आइए जानते हैं बारह अक्टूबर को ऐसी कुछ महत्वपूर्ण घटनाएं जिन्हें जानकर आपका सामान्य ज्ञान बढ़ेगा। एक तथ्य ऐसे होंगे जैसे आज के दिन जन्म चर्चित व्यक्ति, प्रसिद्ध व्यक्तियों का निधन, युद्ध संधि, किसी देश की आज़ादी, नई तकनीकी का आविष्कार, सत्ता का बदलना, महत्वपूर्ण राष्ट्र और अंतर्राष्ट्रीय दिवस इत्यादि। बारह अक्टूबर की महत्वपूर्ण ऐतिहासिक घटनाओं की सूची हम आपको बता देते हैं। यहाँ पर 12 अक्टूबर 1711 में करेल छठी हैब्सबर्ग रोमन कैथोलिक सम्राट का ताज पहनाया गया। 12 अक्टूबर 1730 को ईसाई सिक्स्थ ने डेनमार्क के राजा के रूप में फ्रेडरिक फोर्थ को सफल किया। 12 अक्टूबर 1776 को ब्रिटिश ब्रिगेड ने ब्रांक्स में थोरग नेक्स रोड की सुरक्षा करना शुरू कर दिया। 12 अक्टूबर सत्रह सौ बानवे को अमेरिका की खोज करने वाले क्रिस्टोफर कोलंबस को मैरीलैंड के बाल्टीमोर में पहला स्मारक समर्पित किया गया। 12 अक्टूबर सत्रह सौ बानवे को न्यू वर्ल्ड में आने के 300 साल बाद न्यूयॉर्क सिटी में संयुक्त राज्य में पहला कोलंबस दिवस समारोह आयोजित किया गया। 12 अक्टूबर सत्रह सौ अट्ठानवे को फ्रांस के कब्जे वाले बोएरेन क्रिज के खिलाफ फ्लेमिश विद्रोह आरंभ हुआ। 12 अक्टूबर सत्रह सौ निन्यानवे को जैन ने गेनेविएवे लेवोरस से 900 मीटर की ऊंचाई से एक पैराशूट के साथ एक गुब्बारा से कूदने वाली पहली महिला बनी। बारह अक्टूबर अठारह सौ पंद्रह नेपाल के पूर्व राजा जोआचिम मूरत को मृत्यु की सजा सुनाई गई। बारह अक्टूबर अठारह सौ बाईस को ब्राजील के पेड्रो प्रथम को ब्राजील का संवैधानिक सम्राट घोषित किया गया। बारह अक्टूबर अठारह सौ सैंतालीस को जर्मन आविष्कारक और उद्योगपति वर्नर वान सीमेंस ने सीमेंस एजी और हेल्सके को स्थापना की। बारह अक्टूबर अठारह सौ पचास को पहली महिला चिकित्सा विद्यालय खोला गया। बारह अक्टूबर अठारह सौ चौवन को लिंकन यूनिवर्सिटी की आसमान संस्थान के रूप में स्थापना की गई। बारह अक्टूबर अठारह सौ इकहत्तर को ब्रिटिश सरकार ने क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट लागू किया गया, जिसके तहत 160 स्थानीय समुदायों को अपराधी जाति घोषित कर दिया। बारह अक्टूबर अठारह सौ उनासी ब्रिटिश सैनिकों ने काबुल और अफगानिस्तान पर कब्जा किया। बारह अक्टूबर अठारह सौ अट्ठानवे को मतियोर में पहली नगर परिषद की स्थापना की गई। बारह अक्टूबर उन्नीस सौ एक में अमेरिकी राष्ट्रपति थियोडोर रूजवेल्ट ने राष्ट्रपति भवन का नाम एग्जीक्यूटिव मेंशन से बदलकर व्हाइट हाउस कर दिया। बारह अक्टूबर उन्नीस सौ नौ को ब्राजील के कोर्टिवा शहर में फुटबॉल टीम की स्थापना हुई। बारह अक्टूबर उन्नीस सौ दस को जॉन डी ने न्यूयॉर्क में Rockefeller Institute of Medical Research का अपना पहला पिछहत्तर बेड का अस्पताल खोला। बारह अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठाईस को पहली बार अमेरिका के बोस्टन में चिल्ड्रन हॉस्पिटल में एक बच्ची के लिए आयरन लंग नाम की एक मशीन का इस्तेमाल किया गया। बारह अक्टूबर अठारह सौ अट्ठानवे को मतियोर में पहली नगर परिषद की स्थापना की गई। बारह अक्टूबर उन्नीस सौ एक को अमेरिकी राष्ट्रपति थियोडोर रूजवेल्ट ने राष्ट्रपति भवन का नाम एग्जीक्यूटिव मेंशन से बदलकर व्हाइट हाउस कर दिया गया। बारह अक्टूबर उन्नीस सौ नौ को ब्राजील के कुर्टिवा शहर में फुटबॉल टीम की स्थापना हुई। बारह अक्टूबर उन्नीस सौ दस को जॉन डी ने न्यूयॉर्क में Rockefeller Institute of Medical Research का अपना पहला पिछहत्तर बेड का अस्पताल खोला। बारह अक्टूबर को 1928 में पहली बार अमेरिका के बोस्टन में चिल्ड्रन हॉस्पिटल में एक बच्ची के लिए आयरन लंग नाम की मशीन का इस्तेमाल किया गया। बारह अक्टूबर 1945 को कम्युनिस्टों ने सांगडांग अभियान पर जीत हासिल की। बारह अक्टूबर उन्नीस को विश्व में पहली बार सोवियत संघ ने बिना स्पेस सूट पहनाए अंतरिक्ष यात्रियों को अंतरिक्ष में भेजा। बारह अक्टूबर उन्नीस सौ सड़सठ को भारत के स्वतंत्रता संग्राम के सेनानी प्रखर चिंतक तथा समाजवादी राजनेता डॉक्टर राम मनोहर लोहिया का निधन हुआ। बारह अक्टूबर उन्नीस सौ अड़सठ को मध्य अफ्रीका में स्थित देश इक्वाटोरियल गिनी को स्पेन से स्वतंत्रता मिली और यह दिन इस देश का राष्ट्रीय दिवस घोषित किया गया। बारह अक्टूबर उन्नीस सौ अड़सठ को स्पेन ने इक्वेटोरियल गिनी को इसकी स्वतंत्रता घोषित किया गया। बारह अक्टूबर उन्नीस सौ बयासी को थोरबार्न पलाडिन स्वीडन के प्रधानमंत्री बने। बारह अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठासी को भारत के त्रिपुरा में बीरचंद्र मनु नरसंहार हुआ। बारह अक्टूबर उन्नीस सौ बानवे में मिस्र की राजधानी काहिरा में भूकंप से करीब 510 लोगों की मौत हुई। बारह अक्टूबर उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ तिरानवे में काहिरा भूकंप में 543 लोग मारे गए और 6500 से अधिक घायल हो गए। बारह अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे अल्जीरिया के सिद्दी दाऊद शहर के फाल्स रोड ब्लॉक पर नरसंहार में 43 लोगों की हत्या कर दी गई। बारह अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानवे अमेरिकी संसद ने ऑनलाइन कॉपीराइट विधेयक को पारित किया गया। बारह अक्टूबर 2000 को अंतरिक्ष यान डिस्कवरी का फ्लोरिडा से प्रक्षेपण हुआ। बारह अक्टूबर 2002 बाली के एक नाइट क्लब में आतंकवादी हमले में 202 लोगों की मौत हुई। बारह अक्टूबर 2004 में पाकिस्तान ने गौरी एक मिसाइल का परीक्षण किया गया। बारह अक्टूबर 2008 को केरल की सिस्टर अल्फोंसा भारत की पहली महिला संत बनी। बारह अक्टूबर 2004 चौदह को सामाजिक कार्यकर्ता एवो मोरालेस लगातार तीसरी बार बोलीविया के राष्ट्रपति के रूप में चुने गए। बारह अक्टूबर 2014 को एवो मोरालेस फिर से बोलीविया के राष्ट्रपति चुने गए। बारह अक्टूबर के राष्ट्रीय दिवस और अंतर्राष्ट्रीय दिवस के बारे में हम आपको जानकारी देते हैं। बारह अक्टूबर विश्व दृष्टि दिवस आज ही के दिन अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप मनाया जाता है। राम मनोहर लोहिया स्मृति दिवस बारह अक्टूबर को राष्ट्रीय दिवस के रूप मनाया जाता है। बारह अक्टूबर को विश्व प्राकृतिक आपदा रोकथाम दिवस अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाता है। बारह अक्टूबर को जन्म प्रसिद्ध व्यक्तियों के बारे में। बारह अक्टूबर उन्नीस सौ पैंसठ को अंजा नीदरिंग हास महिला पत्रकार जर्मनी के रहने वाली थी, यहाँ पर उनका यहाँ पर जन्म हुआ। बारह अक्टूबर उन्नीस सौ तिरसठ को डेव लेंजेनो पुरुष अभिनेता ग्रेट ब्रिटेन के रहने वाले थे, उनका जन्म हुआ। बारह अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे अक्षरा हासन महिला अभिनेत्री भारत के रहने वाले थे, उनका जन्म हुआ। बारह अक्टूबर उन्नीस सौ इकतीस को भूमिंदर बर्मन पुरुष राजनीतिज्ञ भारत के रहने वाले थे, उनका जन्म हुआ। बारह अक्टूबर को उल्लेखनीय लोगों की मृत्यु। बारह अक्टूबर उन्नीस सौ सड़सठ को राम मनोहर लोहिया पुरुष स्वतंत्रता सेनानी भारत के रहने वाले थे, उनका देहांत हो गया। बारह अक्टूबर सन 2010 को बेलवा पालेन महिला लेखक संयुक्त राज्य अमेरिका के रहने वाले थे, उनका निधन हो गया। बारह अक्टूबर सन 2013 को ऑस्कर हिजुएलोस पुरुष उपन्यासकार संयुक्त राज्य अमेरिका के रहने वाले थे, उनका निधन हो गया। फ्रेंड्स, हमारा आज का वीडियो यहीं पर फिनिश हो जाता है। वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को प्रेस करें, जिससे समय समय पर हमारे नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सकें। Thank you.